नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश पीपावंशी। स्वागत करता हूं इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी के बारे में। दोस्तों अगर मैं यहां पर बात करता हूं निफ्टी बैंक निफ्टी के बारे में, आज के दिन का इस मार्केट दो दिन हो चुका है। दो दिन यहाँ पर क्या हो रहा है, स्टॉप लॉस हंटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ही ज़्यादा ट्रेप बन रहे हैं। आज तो इस बहुत ही ज़्यादा अपन को ट्रेप देखने को मिला मार्केट में। तो गाइस कल किस तरीके से प्लान करना है, देखो कल बैंक निफ्टी का यहाँ पर देखें तो एक्सपायरी है, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर अपने लिए अच्छा रहने वाला है, किस तरीके से प्लान करने वाले, क्या अपने को कल भी स्कैल्पिंग ही करना पड़ेगा, क्या बड़ा मोमेंटम आएगा नहीं आएगा, अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो कहना चाहता हूँ इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। दोस्तों बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड अपने भाई के यानी यानी मुझे सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा टारगेट यहाँ पर पचास हज़ार का है, पूरा भरोसा कि अपन यहाँ पर पचास हज़ार के नज़दीक में बहुत जल्दी आने वाले हैं। दोस्तों बात करते हैं कल किस तरीके से प्लान करना है। उससे पहले बताना चाहता हूँ, अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। देखो क्या होता है, जैसा मार्केट होता है वैसा अपन यहाँ पर काम करते हैं। आज मार्केट में क्या हुआ, छोटे छोटे स्कैल्पिंग हो रही थी, बट गाइस मैंने यहाँ पर सुबह सुबह क्या बताया था, एफ आई और डी आई का डाटा मैंने यहाँ पर शेयर किया, साथ में आप चार्ट शेयर कर सक चार्ट देख सकते हो। ऐसा नहीं गाइस अपन यहाँ पर ट्रेड नहीं देते, प्रॉपर अपन यहाँ पर ट्रेड के लिए प्लान करते हैं, प्रॉपर आपको ट्रेड गाइड किया जाता है। जब मिलता है, जब लेवल होता है ना, जब सेटअप बनते हैं, वहाँ पर मज़ा आता है। तो कहना चाहता हूँ उसके जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बात करते हैं कि यहाँ पर गाइस देखा जाए तो रात को एक फेड का मीटिंग होने वाला है, थोड़ा डिस्कस किया जाएगा ब्याज दर में क्या बढ़ाना चाहिए नहीं बढ़ाना चाहिए, कुछ ऐसा डिस्कस होने वाला है, रात को होने वाला है, कुछ भी हो सकता है फेड में जो मीटिंग होने वाली है। साथ में अगर अपन यहाँ पर बात करते हैं डाउ जोन फ्यूचर की, देखो तो डाउ जोन फ्यूचर में क्या इस क्या हुआ कि यहाँ पर अभी डाउ जोन जो फ्यूचर है ना मेरे भाई, ये थोड़ा सा नेगेटिव चल रहा है। अभी 41 यहाँ पर नेगेटिव था, अब ये 62 पॉइंट यहाँ पर नेगेटिव हो चुका है। मतलब कहीं ना कहीं अभी अगर अपन देखें तो अभी यहाँ पर टाइम जो हो रहा है पाँच बज रहा है, बट अभी डाउ जोन जो स्पोर्ट चार्ट होता है वो ओपन होता है सात तीस के आसपास, बट अभी नेगेटिव चल रहा है, कुछ भी हो सकता है। अगर मैं इसके चार्ट की बात करता हूँ तो यहीं पर आ जाते हैं, देखिएगा ये एक ब्रेकआउट हुआ है, इस डाउ फ्यूचर का ब्रेकआउट हुआ है। अगर रिटेस्ट लेके ऊपर जाता है तो मार्केट यहाँ पर क्या हो सकता है, एज ए गैप अप भी हो सकता है। अगर सपोर्ट लेके बाई चांस अगर ये ऊपर जाता है तो मार्केट कहीं ना कहीं अपने को एज ए गैप अप भी होता हुआ देखने को मिल सकता है। जैसे कि प्राइस एक्शन इस तरीके से यहाँ पर क्या हुआ था, एकदम से बाइंग आई थी, अगर रिटेस्ट होगा तो अपने को गैप अप भी होता हुआ देखने को मिल सकता है। बात करते हैं गिफ्ट निफ्टी की। देखो अगर मैं गिफ्ट निफ्टी की बात करता हूँ गाइस, अभी ये थोड़ी सी पॉजिटिव थी, जब मैंने रिफ्रेश किया, आप चेक करो रिफ्रेश पेज हुआ तो यहाँ पर ये बारह पॉइंट नेगेटिव हो चुके हैं। देखते हैं क्या होता है, मीटिंग भी होने वाली है, क्या रिजल्ट आता है। बट गाइस अपन को यहाँ पर लेवल पर फोकस करना पड़ेगा, अपने को स्ट्रेटेजी को समझना पड़ेगा भाई, अपने को काम करना है। देखो अपने को निफ्टी बैंक निफ्टी में ज़्यादा बड़े पॉइंट नहीं चाहिए, कल एक्सपायरी है बैंक निफ्टी का, अगर अपन स्कैल्पिंग करते तो कितने पॉइंट चाहिए, कैसे अपनी प्लानिंग होने वाली बताने वाला हूँ। चलिए भाई कहना चाहता हूँ टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, उसका जो लिंक है मैंने दोस्तों एज ए डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब गाइस मैं आपको डेटा समझा देता हूँ। देखो चार्ट पर डेटा क्लियर समझ में आ रहा है, समझिएगा। तिरालीस हज़ार आठ सौ के लेवल पर बहुत सारे कॉल सेलर बैठे हुए हैं, बहुत सारे बैठे हुए मेरे भाई, और तिरालीस हज़ार सात सौ पर ही बहुत सारे कॉल सेलर बैठे हुए हैं। वो चाहते हैं कि मार्केट इन दोनों लेवल के ऊपर ना जाए। मैं डेटा आपको दिखाना चाहता हूँ, थोड़ा सा आप समझ जाओगे। ये डेटा है, चेक कीजिएगा। यहाँ पर बहुत सारे कॉल सेलर बैठे हुए हैं, मतलब वो चाहते हैं कि मार्केट इस जोन के नीचे ही रहे, इस जोन के जो है नीचे ही रहे, ठीक है। अब समझना यहाँ पर अपना लॉजिक क्या बन सकता है ट्रेड के लिए, मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कहना चाहता हूँ इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कीजिएगा, मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। चलिए मैं यहाँ पर पूरा स्क्रीन कर लेता हूँ आपके लिए, ठीक है। चलिए भाई देखो, अगर अपन यहाँ पर देखें बैंक निफ्टी में, तो बैंक निफ्टी में गाइस कहीं ना कहीं एक ट्रेन लाइन है जो यहाँ पर प्रॉपर बीस तारीख से सपोर्ट कर रही है। अब चेक कर रहे हो, प्राइस आया इस पॉइंट पे क्लोज हुआ, जब आज भी प्राइस नीचे तक आया, देख रहे हो इसने प्रॉपर ट्रेन लाइन के ऊपर विक छोड़ दिया है, प्रॉपर विक छोड़ दिया, मतलब इसने यहाँ पर प्रॉपर सपोर्ट लिया। जब प्राइस नीचे आया, यहाँ पर भी क्या लिया इसने प्रॉपर एक सपोर्ट लिया। तो अपने को यहाँ पर समझ में आ रहा है कि मार्केट एक प्रॉपर ट्रेंड लाइन पर चल रहा है, ठीक है। अब मान के चलते मार्केट में क्या होता है कि कहीं ना गैप डाउन होता है, एज ए डाउ फ्यूचर के हिसाब से यहाँ पर क्या होता है, गैप डाउन होता है। देखा जाए कितना गैप डाउन हो सकता है, यानी सौ पॉइंट के आसपास। देखो निफ्टी का डेटा और बैंक निफ्टी डेटा थोड़ा सा अपोजिट है, बताऊंगा आगे जाके, तो प्लीज एंड तक वॉच कीजिएगा। देखो अगर मार्केट क्या होता है कि इस पॉइंट पर गैप डाउन होता है, गैप डाउन किस लेवल पे, इसलिए जो लेवल है गाइस तिरालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी का एक जोन है। इस जोन में अगर गैप डाउन होता है, मार्केट क्या करता है, ऊपर जाता है, और अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है, जिस तरीके इस तरीके से ये विक छोड़ा था ना, इसे ऊपर जाके ब्रेक करता है। ये कौन सा लेवल है, तिरालीस हज़ार सात सौ चालीस। लेवल पर फोकस कर लीजिएगा बस। अगर इस लेवल के ऊपर अगर जाता है तो अपनी इस पॉइंट पर स्कैल्पिंग बन सकती है, अपनी जो इस पॉइंट पर स्कैल्पिंग बन सकती है। अगर इसके नीचे ओपन होके बड़ा सा बुलिश कैंडल बनता है, तिरालीस सात सौ चालीस के लेवल को ब्रेक करता है, तो अपने इसमें स्कैल्पिंग बन सकती है। टारगेट रह सकता है अपन को आराम से यहाँ पर तिरालीस हज़ार आठ सौ चालीस तक ये जा सकता है, ठीक है। मतलब गाइस क्या करना है, अगर यहाँ पर गैप डाउन हुआ तिरालीस सात सौ चालीस के ऊपर अपन को यहाँ पर बाई करने का सोचना है, अपने को आराम से यहाँ पर सौ पॉइंट के टारगेट इस पॉइंट तक देखने को मिल सकते हैं। ये मेरा होने वाला है एज ए फर्स्ट प्लान, ठीक है, ये मेरा होने वाला है फर्स्ट प्लान। मान के चलते हैं मार्केट क्या करता है कि सर यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ, गैप डाउन हुआ, गैप डाउन होने के बाद मार्केट धीरे धीरे ऊपर जाता है और यहीं पर इसी पॉइंट पर मतलब ट्रेन लाइन का ब्रेकआउट नहीं करता। आप, आपको अपने चार्ट पर इस ट्रेन लाइन को जरूर मार्क करना पड़ेगा। ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है। अगर मार्केट इस तरीके धीरे धीरे ऊपर जाता है और यहाँ पर यानी तिरालीस सात सौ और सात सौ पचास के लेवल पर इस तरीके से यहीं पर धीरे धीरे ऊपर जाता है, यहाँ पर कोई रिजेक्शन दिखता है तो अपन इस पॉइंट में स्कैल्पिंग भी कर सकते हैं डाउन साइड के लिए। फिर अपने को आराम से यहाँ पर ये एक सौ बीस पॉइंट का फुल अपन को देखने को मिल जाएगा। तिरालीस पाँच सौ अस्सी पर अपन को वापस कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी डाउन में आ जाएगा, ठीक है। ये जो बता रहा हूँ स्कैल्पिंग के कुछ सेटअप अगर इस तरीके से होता तो आप उस तरीके से आपको प्लान करना है। बात करते हैं कि भैया कि हमको सेल करना है, हमको तो एज ए बड़ी क्वांटिटी में सेल करना है, कहाँ पर हो सकता है।
तो गाइस वो लेवल है, ये जो लो देख रहे हो आप, ये कौन सा लेवल है, तिरालीस हज़ार चार सौ पचास। और आपको पता है गाइस तिरालीस छः सौ बहुत सारे पुट राइटर बैठे हुए हैं, बहुत सारे पुट सेलर बैठे हुए हैं। मैंने आपको दिखाया, मैं आपको वापस दिखाना चाहता हूँ। देखो डेटा सपोर्ट करता है भाई, देखिएगा यहाँ पर चेक कीजिएगा, तिरालीस छः सौ, तिरालीस पाँच सौ, यहाँ पर बहुत सारे पुट सेलर बैठे हुए हैं। तो अगर आपको यहाँ पर अग्रेसिव सेलिंग करना है मार्केट में तो क्या करना है, आपको तिरालीस चार सौ पचास के नीचे ही सेल करने का प्लान कीजिएगा। अगर आप अग्रेसिव सेल करना चाहते हो तो यहाँ से अगर ये लेवल ब्रेक होता है ना भाई, मार्केट में आपको यहाँ पर आराम से तिरालीस तीन सौ, तिरालीस दो सौ अस्सी और दो सौ अस्सी का लेवल ब्रेक हो गया तो आपको तिरालीस हज़ार के लेवल दिख जाएंगे, आपको ये लेवल दिख जाएंगे। अब बात करते हैं कि यहाँ पर अगर अपसाइड का प्लान बना तो क्या करना है। सिंपल सी बात है मेरे भाई, देखो अगर मान के चलो कि रात को कुछ मीटिंग वगैरह हुआ और यहाँ पर डाउ फ्यूचर पॉजिटिव हुआ, कोई भरोसा नहीं, कल भी ये हुआ था। अगर मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पर ओपन होता है, इस जोन में ओपन होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये ट्रेन लाइन है, आप प्रॉपर अपने चार्ट पर ट्रेन लाइन को मार्क करोगे। अगर मार्केट क्या करता है, तिरालीस हज़ार आठ सौ सत्तर को ये ब्रेक करता है, प्रॉपर ब्रेक करता है, सस्टेन करता है, टारगेट बनेगा तिरालीस नौ सौ सत्तर। अगर इसको ब्रेक किया तो आपको आराम से फोर्टी फोर थाउजेंड फिफ्टी के लेवल दिखा सकता है। और लेवल गाइस आपके सामने, कोई झूठे लेवल नहीं मेरे भाई, देखिएगा ये प्रॉपर जोन है, इस जोन को ब्रेक करेगा ना जो तिरालीस आठ सौ के लेवल पे जो कॉल सेलर बैठे हुए क्या हो जाएगी, शॉर्ट कवरिंग हो जाएगी। शॉर्ट कवरिंग होगी तो क्या वो अगर वो निकलेंगे तो क्या होगा भाई, मार्केट ऊपर दौड़ेगा। मतलब तिरालीस आठ सत्तर का लेवल ब्रेक होगा तो अपने को आराम से तिरालीस नौ सौ सत्तर जो ये कैंडल का हाई है, अगर ये ब्रेकआउट दिया तो फिर अपने को प्राइस यहाँ तक जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। फोर्टी फोर थाउजेंड फिफ्टी पर अपन को बैंक निफ्टी जाता हुआ देखने को मिल सकता है। आई होप दोस्तों ये लेवल आपको समझ में आ रहे होंगे। मैंने जो लेवल दिए हैं, मैं क्या करता हूँ मेरे भाई, काफ़ी अच्छे लेवल मुझे तो लग रहे हैं मार्केट में। पहली बात तो एक जोन के अंदर है, हाई चांस है जोन के अंदर मार्केट रहने का कल के दिन। तो मैं क्या करता हूँ, इस चार्ट को डाउनलोड कर लेता हूँ और टेलीग्राम पर यहाँ पर मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। वहाँ पर आप जाके चार्ट के लेवल भी चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी के बारे में कि निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। देखिएगा यहीं पर आ जाते हैं। अब देखो भाई पंद्रह मिनट का चार्ट है, लेवल को थोड़ा सा गौर से देखिएगा। देखिए मार्केट ओपन होता है पंद्रह तारीख को, इस तरीके से अगर अपन यहाँ पर देखें, देखिएगा पंद्रह नवंबर को मार्केट ओपन होता है, धीरे धीरे यहाँ पर ऊपर जाता है, फिर इस तरीके से अपन को ऊपर जाता देखने को मिलता है। यहाँ पर क्या होता है, फेक ब्रेकआउट होता है, जो बड़े टाइम फ्रेम का एक रेजिस्टेंस लेवल है, आपके सामने चेक करो, ऊपर जाके ब्रेकआउट दिया इसने, यहाँ का देख रहे हो ये ब्रेकआउट हुआ था, फेक ब्रेकआउट यहाँ पर अपन इसको मान सकते हैं। अब किस तरीके से प्लान करना है मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। यहीं पर बात करते हैं गाइस। पहली बात तो बताना चाहता हूँ, अगर आप ट्रेड करना चाहते हो तो कल के दिन निफ्टी में प्लान कीजिएगा।
रीज़न आपको बताऊंगा इसमें, कल एक्सपायरी है, आपको पता है जिस दिन एक्सपायरी होती है वो साथ नहीं देता भाई। जैसे आज फिन निफ्टी का एक्सपायरी था, उसने सपोर्ट किया क्या, प्रीमियम पूरा गल गया भाई। तो क्या करना है, आप निफ्टी पर फोकस कर सकते हो, आपको निफ्टी बहुत ही प्यारा पैसा बना के दे सकता है। कैसे करना है प्लान बताने वाला हूँ। देखो पहली बात तो यहाँ पर देखो भाई, अगर मार्केट में अपन यहाँ पर देखें तो प्रॉपर एक ट्रेंड लाइन जोन अपन को देखने को मिल रहा है। मार्केट में कल इसने ब्रेकडाउन दिया था, आपको पता है प्रॉपर ब्रेकडाउन होके मार्केट साइडवेज हो गया था, ठीक है, इस तरीके साइडवेज हो गया था। मार्केट ने क्या करा, प्रॉपर गैप अप हुआ, यहाँ पर सपोर्ट पर गैप अप हुआ, मार्केट इसी पॉइंट पे सपोर्ट ले लेके ऊपर चढ़ता गया, वापस ने यहाँ पर क्लोजिंग दे दी है, इस ट्रेन लाइन पर दे दी है। बात करते हैं सेटअप पर, किस तरीके से अपनी प्लानिंग बन सकती है। देखो पहली बात तो अगर यहाँ पर क्या होता है, इस गैप डाउन होता है निफ्टी, क्योंकि डेटा थोड़ा सा भी इस टाइम पे क्या हो रहा है कि जो अपना फ्यूचर चार्ट है वो नेगेटिव है। अगर यहाँ पर ओपन, जहाँ तक मेरे को लगता है भाई फ्लैट ओपनिंग होगी, ना बड़ा गैप अप ना बड़ा गैप अप ना गैप डाउन, ठीक है, इतना बस मुझे नहीं लगता। डेटा थोड़ा सा अपोजिट है। डेटा की रही बात तो मैं आपको डेटा दिखा देता हूँ, थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा भाई। चलिए कहना चाहता हूँ भाई, अगर आप अभी इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अगर अपन देखें यहाँ पर तो उन्नीस आठ सौ और उन्नीस सात सौ ये दो लेवल है गाइस, बहुत ही मेजर सपोर्ट का एंड रेजिस्टेंस का काम करने वाले हैं। उन्नीस आठ सौ के लेवल पर बहुत सारे कॉल सेलर बैठे हुए हैं, तो याद रखना ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये पूरा जोन रेजिस्टेंस लेवल है। उन्नीस आठ सौ पचास भी एक रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि यहाँ पर कॉल सेलर जब तक नहीं भागेंगे जब तक आठ सत्तर का लेवल ब्रेक ना करें, इस कैंडल का लेवल ब्रेक ना करें, ठीक है। अब प्लान समझो, अगर मार्केट क्या होता है कि उन्नीस सात सौ बीस के आसपास या उन्नीस सात सौ पर यहाँ पर गैप डाउन होता है, गैप डाउन होता है, आपको सेलिंग कहाँ पर करनी है? पहली बात तो अगर उन्नीस सात सौ के आसपास ये गैप डाउन हो रहा है, इस पॉइंट पर गैप डाउन हो रहा है, तो आपको यहाँ पर सेलिंग करनी है कहीं ना कहीं। ये जोन चेक करो, इस जोन के नीचे आपको सेलिंग का प्लान करना है। क्यों? क्योंकि प्रॉपर एक सपोर्ट का काम करने वाला ये वाला, मतलब अगर इस पॉइंट पर गैप डाउन हुआ, यहाँ पर गैप डाउन हुआ, अगर आप सेल करना चाहते हो तो आप कहीं ना कहीं उन्नीस छः सत्तर पर सेलिंग का प्लान कर सकते हो स्कैल्पिंग के लिए। टारगेट बनेगा उन्नीस छः सौ पचास एज ए फर्स्ट टारगेट। अगर 650 का ये लो ब्रेक कर देगा आपको आराम से उन्नीस पाँच सौ अस्सी के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। सिंपल सी बात है, क्या करोगे, उन्नीस छः सत्तर के नीचे सेल का प्लानिंग करोगे स्कैल्पिंग के लिए, उन्नीस पाँच सौ छः सत्तर छः सौ पचास का टारगेट रहने वाला है। अगर ये ब्रेक हुआ तो आपको आराम से यहाँ पर उन्नीस पाँच सौ अस्सी के लेवल भी ये जो लो है यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं कि भैया मार्केट में गैप डाउन होने के साथ मार्केट ऊपर जाता है, ऐसा बहुत सारी बार हुआ है मार्केट में, आपको पता है गैप डाउन होने के मार्केट ऊपर जाता है, जैसे कि इस तरीके से यहाँ पर ऊपर गया था मार्केट। तो क्या करना है, देखो अगर मार्केट 700 पर ओपन होता है, क्योंकि इस पॉइंट पर क्या है, बहुत सारे पुट सेलर बैठे हैं 700 पर, तो अगर यहां पर ओपन होकर ट्रेन लाइन का ब्रेकआउट करता है, रिटेस्ट करता है, सोचना मत, बाई कर लेना मेरे भाई। यहां पर इस पॉइंट पर जाता है, इस तरीके से अगर रिटेस्ट करता है, मे बी हाई चांस है भाई, हाई चांस है कि मार्केट इस तरीके से आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। क्योंकि फिर क्या होगा, फिर कॉल राइटर शॉर्ट कवरिंग करना स्टार्ट कर देंगे। अगर गैप डाउन होके ऊपर गया, ट्रेंड लाइन पर सस्टेन किया मेरे भाई, रिटेस्ट हुआ, हाई चांस है मार्केट का भाई कि मार्केट यहां से ऊपर जाए। तो कहीं ना कहीं जो लेवल रहेगा, अगर आप चेक करो, मैं आपको दिखाना चाहता हूं मेरे भाई, आपको जो लेवल रहेगा आप बाय करोगे उन्नीस आठ सौ के ऊपर। अगर ये इस तरीके से प्राइस एक्शन आपको देखने को मिलता है ना, उन्नीस आठ सौ को आप बाय करोगे, स्कैल्प करोगे। क्यों? क्योंकि उन्नीस आठ सौ का जो लेवल एक प्रॉपर एक क्रिटिकल लेवल होने वाला है, क्योंकि वहां पर कॉल राइटर है, ट्रेंड लाइन के ऊपर आएगा, छोटा सा स्टॉप लॉस लोगे दस से पंद्रह पॉइंट का चार्ट को देख के, टारगेट रहेगा उन्नीस आठ सौ पचास, क्योंकि ये एक घंटे का एक रेजिस्टेंस लेवल है। अगर इसको ब्रेक करेगा आपको उन्नीस आठ सत्तर का लेवल भी आपको देखने को मिल सकता है। बात करते हैं भाई कि अगर मार्केट गैप अप हुआ, मीटिंग होने के बाद गैप अप हुआ यहां पर इस पॉइंट पे, देखो पहली बात तो अगर गैप अप होता है आपके सामने लेवल आ रहा होगा, ये जो फेक ब्रेकआउट इसके ऊपर सस्टेन कर गया ना मार्केट, ये जो आप देख रहे हो सस्टेन कर गया, अगर ये उन्नीस आठ सौ पचहत्तर का लेवल सस्टेन कर गया भाई, मार्केट में आपको आराम से उन्नीस नौ सौ पंद्रह ये ब्रेक हुआ, आपको आराम से ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल दिख जाएंगे। आपको आराम से यहाँ पर सत्तर से अस्सी पॉइंट के लेवल देखने को मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि इन दोनों लेवल पे क्या है, बहुत सारे कॉल सेलर बैठे हैं। आपके सामने आप चेक कर सकते हो मेरे भाई, एक करोड़ चौदह लाख छियानवे हज़ार छः सौ पचास लोग यहाँ पर कॉल को सेल करके बैठे हैं। मतलब यहाँ से वो चाहते हैं कि भैया उन्नीस आठ सौ के नीचे आए, और अगर यही लेवल आठ सौ पचहत्तर के ऊपर सस्टेन कर गया ना, ऊपर सस्टेन कर गया, तो मार्केट आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। रीजन क्यों है? क्योंकि वो शॉर्ट कवरिंग करेंगे और मार्केट ऊपर उठ जाएगा। फिर आपको आराम से आठ सौ पचहत्तर को ब्रेक करेगा, उन्नीस नौ सौ पंद्रह, फिर आप नौ सौ पचास, फिर वहां पर आप आराम से आपको ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल धीरे धीरे देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों ये था मेरा प्लान, आई होप आपको ये चार्ट समझ में आ गया होगा। मैं क्या करूंगा दोस्तों कि चार्ट के जो लेवल हैं प्रॉपर टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा सुबह के टाइम पे। तो कहना चाहता हूं कि टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका जो लिंक है दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। एंड भाई बोलना चाहता हूँ वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर दो, वीडियो में क्या सीखने को मिला साथ में लाइक कर दो, प्लीज़ सपोर्ट करो यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम मेरे भाई।